हेलो सबको, मैं आज आप लोगों को फोर्कलिफ्ट के ट्रैफिक साइन के बारे में मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए, जो ये दुबई में जो फोर्कलिफ्ट का जो सिग्नल टेस्ट होता है, मतलब Theory Test होता है, वो कंप्यूटर में नहीं होता है, वो होता है एक ट्रैफिक साइंस के बारे में आपको पूछेंगे। आपको बस इनमें से कोई भी ट्रैफिक साइंस के बारे में पूछेंगे तो आपको इसका जवाब देना होगा, कुछ भी पूछ सकते हैं। अब मैं आपको आगे आगे दिखाऊंगा ट्रैफिक साइंस के बारे में, बस आपको चुप नहीं बैठना है, आपको बताना है ट्रैफिक साइंस के बारे में। आपसे कुछ भी पूछ सकते हैं, इस इशारे का मतलब क्या है, उस इशारे का मतलब क्या है, बस आपको बताना है। तो ट्रैफिक साइन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक ट्रैफिक साइंस के बेस के बारे में बताता हूँ। एक्चुअली चार तरह के हमारे पास ट्रैफिक साइंस होते हैं। तो इसमें से सबसे पहला है कंट्रोल साइन। ये देखिए आपके सामने, कंट्रोल साइंस का मतलब होता है आपको ऐसा करना है, मतलब आपको प्रायोरिटी में कर रखना है। दूसरा होता है मैंडेटरी साइन, जिसे हम उर्दू हिंदी में बोलते हैं लाजमी करने वाले इशारे। इसमें इसका मतलब होता है ऐसा करना है आपको। अब इसकी पहचान कैसे हम करेंगे, देखो ये नीले गोल के अंदर है, मतलब ब्लू सर्कल में है। जितने भी ये ब्लू सर्कल के अंदर है, इसका मतलब होता है आपको लाजमी करना है। तीसरा है प्रोहिबिटरी साइन, मतलब ममनू, ममानियत। ये देखिए इसकी पहचान कैसे करेंगे हम, ये रेड कलर के सर्कल में आता है, लाल कलर सर्कल है। पहले हमने नीले कलर का सर्कल देखा था, वो लाजमी था। ये रेड कलर का सर्कल है, इसका मतलब है ममनू, ममानियत। इंग्लिश में बोलते हैं प्रोहिबिटरी साइंस, मतलब नहीं करना है आपको। चौथे किस्म का साइन है जो आखिरी है, खबरदार किस्म के इशारे, या इंग्लिश में बोलते हैं वार्निंग साइन। अब इसकी पहचान कैसे है, ये त्रिकोण के अंदर आता है। आपने देखा ये ट्रायंगल शेप में, मतलब त्रिकोण शेप में, ये इसे हम बोलते हैं खबरदार करने वाले इशारे। आपने पहला साइन देखो, ये ट्रैफिक सिग्नल वाला है, इसका मतलब है कि ट्रैफिक सिग्नल आगे आने वाला है, इधर नहीं है, आगे। तो ऐसी हम वैसे तो बहुत सारे किस्म के इशारे हैं, मगर ये चार मेन किस्म के इशारे हैं। कंट्रोल साइन, उर्दू में भी हम इसे कंट्रोल बोलते हैं। दूसरा है लाजमी करने वाले इशारे, नीले सर्कल, ब्लू सर्कल में। तीसरा है प्रोहिबिटरी साइन, जो कि लाल सर्कल में आता है। और सबसे लास्ट में खबरदार करने वाले इशारे, वार्निंग साइन, जो कि त्रिकोण मतलब ट्रायंगल के अंदर आता है। ठीक है, तो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। देखिए जितने भी इशारे हैं ये कंट्रोल किस्म के इशारे में आते हैं। तो सबसे पहला है देखिए रास्ता देना। आपने देखा होगा त्रिकोण जो है, ट्रायंगल जो है, उसकी शक्ल ऊपर की तरफ होती है, ये रिवर्स ट्रायंगल है। तो जो पहला वाला है ये पैदल जाने वाले को रास्ता देना, दूसरे वाले का मतलब होता है रास्ता देना, ये खाली रास्ता देना है। ठीक है, नो एंट्री, एंट्री ममनू है, आप यहाँ पे नहीं जा सकते इस रोड में। स्टॉप साइन, लाजमी है कि आपको गाड़ी को रोकना है, मतलब आपको लाजिम गाड़ी को रोकना है और वेट करना है स्टॉप साइन। साइकिल को रास्ता देना है। वन वे ट्रैफिक है, एक तरफा रास्ता जिसे हम बोलते हैं। ये भी एक तरफा रास्ता है मगर ये राइट की तरफ है, और ये भी एक तरफा रास्ता है मतलब लेफ्ट की तरफ है। ये सब जैसे कि मैंने आपको बताया था प्रोहिबिटरी इशारे हैं, मतलब ममानियत के इशारे हैं। पहला है लेफ्ट मुड़ना मना है, ये वाला देखिए। दूसरा राइट मुड़ना मना है। अस्सी के ऊपर चलाना ममनू है, आपका जो मैक्सिमम स्पीड होता है वो अस्सी या अस्सी के ऊपर चलाना ममनू है, नहीं चलाना है। ओवरटेक करना ममनू है। हजार्डियस, नो हजार्डियस मटेरियल्स, मतलब विस्फोट भरी सामान ले जाना ममनू है, हजार्ड वाले सामान ले जाना ममनू है। नो गुड्स व्हीकल्स, ट्रक ममनू है या गुड गुड्स इसमें सामान ले जाने वाली गाड़ियाँ ममनू है। नो पेडिस्टेरियंस, पैदल जाने वाले का रास्ता ममनू है, पैदल जाने वाले ममनू है इधर। नो साइकिलिस्ट, मतलब साइकिल ममनू है। अब ये देखिए, ये जो इशारा है आपने देखा, ये ट्रक ममनू है या सामान ले जाने वाली गाड़ियाँ ममनू है। अब ये तो गोल साइन के अंदर है। अब देखिए ये वाला इशारा देखो, ये बॉक्स के अंदर है मगर उसके अंदर भी ट्रक बना हुआ है। तो ये जो गोल के अंदर है इसका मतलब है कि ट्रक ममनू है, और ये जो बॉक्स में जो बना हुआ है उसका मतलब होता है ट्रक को मुड़ना मना है, नॉट टर्निंग फॉर लोरीज, मतलब टर्न करना मना है, मुड़ना मना है। ये आरटीए कभी-कभी पूछ लेता है कि इन दोनों का फ़र्क क्या है। अगला है पैदल जाने वाले का इशारा, मतलब ममनू है, साइकिल ममनू है। ये वाला देखिए, ये हाइट है, ये रोड की ऊंचाई है, आपने देखा, मगर ये भी रोड की ऊंचाई है, मगर इसमें फ़र्क क्या है? जैसे कि मैंने आपको बताया था, जो गोल वाला है यहाँ पे रोड के, ये आपके सामने मिलेगा बिल्कुल, मतलब रोड की हाइट जो है इधर इतना है, मगर ये वाला जो है त्रिकोण के अंदर है, ट्रायंगल के अंदर है, मतलब ये आगे आने वाला, रोड का हाइट अभी इतना ऐसा नहीं है, आगे है। ये आपको कहाँ मिलेंगे साइन? पुल के नीचे। ये देखिए हॉर्न बजाना ममनू है। अब आरटीए आपसे पूछ सकता है हॉर्न बजाना किधर ममनू है, तो आप बोल सकते हो सर हॉस्पिटल या जानवरों के पास या स्कूल में। ये यू टर्न करना ममनू है लगा। और ये वाला जो साइन है इसका मतलब होता है चौड़ाई। ये देखा आपने, ये हाइट के बारे में बताता है, ये चौड़ाई है, ये सड़क की चौड़ाई है। बड़ी गाड़ी वालों को हाइट के बारे में पता होना चाहिए, चौड़ाई के बारे में पता होना चाहिए। ये सब नीले के अंदर आते हैं, मतलब मैंडेटरी साइन लाजमी करना है। आपने देखा इन दोनों का फ़र्क, ये, ये जो है इसका मतलब आगे ही जाना है, मतलब आपको सीधे ही जाना है, वो तो गोल के अंदर है। मगर ये देखा आपने, ये बॉक्स के अंदर है, तो ये है वन वे। इसमें भी आरटीए कभी कभी पूछ लेता है इसमें कि जो गोल में और इसमें फ़र्क क्या है। तो गोल वाला है आगे ही जाना है सीधे, मतलब लेफ़्ट राइट जाने का रास्ता है, नहीं आपको नहीं जाना, आगे ही जाना है। मगर वन वे का मतलब क्या है, कोई रास्ता नहीं है लेफ़्ट राइट का, आपको सीधे ही जाना है, वन वे एक तरफा रास्ता। ये राइट में मोड़ है, दोनों तरफ जा सकते हैं। ये 120 मैक्सिमम है, मतलब इसके ऊपर चलाना ममनू। और जो नीले में आता है ये मिनिमम स्पीड होता है, मतलब सबसे कम स्पीड, इसके नीचे नहीं चलाना। ये राउंड अबाउट है, ये राइट में जाने के लिए, ये लेफ़्ट में जाने के लिए, मतलब राइट में रखना, ऐसे भी बोल सकते हैं, राइट में रखो गाड़ी या लेफ़्ट में रखो। अब ये सब जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये सब वार्निंग साइंस बताते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले सिग्नल आगे, ट्रैफिक सिग्नल आगे है, पैदल जाने वाले को रास्ता देना वो आगे मिलेगा आपको, स्टॉप साइन आगे है। ये देखिए सीधी सड़क हमारी है, तो ये राइट साइड से ट्रैफिक मिल रहा है, मतलब मेन रोड है और देखिए राइट साइड से ट्रैफिक मर्ज हो रहा है, मतलब मिल रहा है। राउंड अबाउट आगे, साइकिल आगे, टी जंक्शन है, आगे चौराहा है, चौराहा माने जहाँ पर चारों तरफ से रास्ता है, इसे हम बोलते हैं चौराहा है, वहाँ पे सिग्नल भी होता है। ये देखिए पैदल चलने वाले का रास्ता है। अब इसमें और इसमें कंफ्यूज मत हो जाना, ऊपर देखिए बच्चे हाथ पकड़ के जा रहे हैं, तो इसका मतलब बच्चे हैं आगे, या स्कूल है, मदरसा, उर्दू में हम बोलते हैं मदरसा है या स्कूल है। ये दो तरफा रास्ता है, और ये वाला भी देखिए, ये भी दो तरफा रास्ता है, मगर ये दो तरफा रास्ता आपके रास्ते को क्रॉस कर रहा है। और ये वाला तो मैंने आपको पहले बता दिया, हाइट है, रोड की ऊंचाई है, मतलब पुल के नीचे मिलेगा। ये दो तरफा रास्ता आपके रास्ते को क्रॉस कर रहा है, जो मैंने अभी आपको दिखाया था। ये लेफ्ट का रोड तंग हो रहा है, तंग हो रहा है मतलब छोटा हो रहा है। ये दोनों रोड आपके तंग हो रहे हैं। ये राइट का रोड तंग हो रहा है। ये अदर डेंजर मतलब दूसरे खतरात। अब इसका मतलब क्या है, जैसे कि आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे खतरा क्या है, दो तरफा है, मगर यहाँ पे खतरा क्या है हमें नहीं पता खतरा क्या है, मगर वहाँ पे खतरा है, इसलिए हमने उसका नाम रखा है अदर डेंजर, मतलब कोई भी डेंजर हो सकते हैं। ये अनइवन रोड है, इसका मतलब होता है रोड ऊपर नीचे है, या हम उर्दू में बोलते हैं रोड ना हमवार है, मतलब ऊपर नीचे, सीधा नहीं है। ये देखिए सीधी सड़क हमें जाने के लिए राइट वाली, मगर हम जा नहीं सकते, शायद रोड ब्लॉक है या कुछ हो गया, इसलिए डाइवर्ट करने के लिए बोल रहा हूँ, मतलब मुड़ जाओ।
या रोड बंद हो सकता है। ये लेफ्ट का लेन बंद है, अब नीचे देखो राइट का लेन बंद है। ये चढ़ाई है, ये उतराई है, मतलब चढ़ने का अपवर्ड, ये उतर रहे हैं। ये रोड बंद है, मतलब रोड ही नहीं है, देखो लाल आ गया उसके ऊपर, ठीक है। टी जंक्शन जैसा दिखता है ये, मगर वो काला होना चाहिए, लाल लाल का मतलब रोड बंद है, आगे रोड नहीं है। अब ये देखते हैं, पहले वाला है दोनों रास्ता बंद होके एक हो रहा है, ड्यूअल कैरिज वेंट्स, मतलब दो रास्ता बंद होके एक हो रहा है। ये लेफ्ट में कर्व है, मतलब मोड़ है, आराम से जाओ। ये राइट में मोड़ है, आराम से जाओ। ये देखिए बहुत सारा मोड़ है, मतलब कई मोड़ है। ये हवाई जहाज़ नीचे की तरफ उड़ रहे हैं, आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। ये आगे यू टर्न है। ये हाई वोल्टेज केबल है आगे, मतलब आपने देखे हैं बिजली के तार जो बड़े बड़े वाले होते हैं, वो है आगे, आपको सावधान करता है। ये पुल खुलता है यहाँ पर, आप देरा सिटी सेंटर के पास जाओगे वहाँ पे फ्लोटिंग ब्रिज है तो पुल ऐसे खुलता है। रोड पे काम चल रहा है, आराम से जाओ। आगे टनल है, सुरंग। ये नदी है आगे, मतलब दरिया का किनारा है या नदी का किनारा आगे है। ये लूज चिपलिंग, मतलब पत्थर देखो उड़ रहे हैं, मतलब कच्चा रोड है ये। आप पक्के रोड से उतर के कच्चे रोड की तरफ जा रहे हैं, मतलब पत्थर उड़ रहे हैं, देखा आपने देखो। स्लिपरी रोड है, फिसलन भरी रोड है ये। स्पीड हम, मतलब स्पीड हम्प है यहाँ पर, आराम से जाइए। ये पहाड़ी इलाके में मिलेगा, मतलब आगे पहाड़ के पत्थर टूट के नीचे गिर सकते हैं, रिस्क है। ये पार्किंग कंट्रोल साइंस है, मतलब पार्किंग में मिलेंगे आपको। या ये देखिए, ये पहले वाला, इसमें टाइम लिखा होता है कि मतलब इस टाइम से लेकर इस टाइम तक पार्किंग है। दूसरा आपको पार्किंग का टाइम, उसमें भी टाइम लिखा होता है। ये माजूर बंदे के लिए, मतलब डिसेबल्ड हैंडीकैप लोगों की पार्किंग की जगह है, या हिंदी में बोल सकते हैं विकलांग लोगों की पार्किंग की जगह है। ये पार्किंग मीटर है, आपको बताता है कि पार्किंग मीटर जिसमें हम पैसा डालते हैं या टिकट लेते हैं वो राइट साइड में है। ये टैक्सी के लिए ये जगह, ये reserve, this are area for reserve for taxi, मतलब टैक्सी के लिए रिजर्व कर रखा है। ये बस स्टॉप है, आपको बताता है। ये भी पार्किंग एरिया में मिलेगा। जो ये है, ये सामान उतारने चढ़ाने के लिए बड़ी गाड़ी वालों के लिए। ये पार्किंग है, यहाँ पे बड़ी गाड़ी पार्क कर सकते हैं। ये देखिए रुकना मना है राइट साइड में, ये रुकना मना है दोनों तरफ, ये रुकना मना है लेफ्ट साइड में। अब आपने देखा होगा इसमें क्रॉस लगा है, क्रॉस लगा है तो नो स्टॉपिंग, मतलब रुकना मना है। अब ये वाला देखिए, इसमें एक ही कट लग रहा है, तो इसका मतलब है नो वेटिंग, मतलब वेट करना मना है। अब आरटीए पूछ सकता है कि नो स्टॉपिंग और नो वेटिंग में फ़र्क क्या है। नो स्टॉपिंग का मतलब है आप गाड़ी चला रहे हो, आपको किसी को उतारना है, आप उतार नहीं सकते क्योंकि ये नो स्टॉपिंग है, यहाँ पर रुकना ही मना है। मगर दूसरा जो है नो वेटिंग, मतलब आप उतार सकते हो मगर वेट नहीं कर सकते यहाँ पर।
अब ये देखिए फ्रीवे कंट्रोल साइन, मतलब ये आपको हाईवे में मिलेंगे, फ्रीवे में। ये हाईवे स्टार्ट होते टाइम मिलेगा और ये हाईवे ख़त्म होने वाला होगा तो आपको मिलेगा हाईवे ख़त्म हो रहा है, एंड ऑफ फ्रीवे। अब इन दोनों साइनों को हम क्वालिफिकेशन प्लेट्स भी बोलते हैं। या आप ऊपर देखिए, आप इन दोनों साइनों को आपने देखा। अब आरटीए पूछता है ये जो खाली पड़ा है इसके अंदर क्या आ सकता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था ये नो स्टॉपिंग या नो वेटिंग, इनमें से कोई भी साइन इसके अंदर आएगा और आपको बताता है देखिए ये वाला है नो स्टॉपिंग या नो वेटिंग राइट साइड में, मतलब रुकना मना है या वेट करना मना है राइट साइड में। और ये वाला है रुकना मना है या वेट करना मना है, कोई भी एक आएगा दोनों साइडों में। ये देखा। अब ये गाइड साइन हम बोलते हैं, गाइड साइन का मतलब होता है, आपने देखा होगा ये अलग-अलग कलर के मिलते हैं। आपने कभी सोचा है ये अलग-अलग कलर के क्यों होते हैं? जो ब्लू कलर में होता है वो आपको एमिरेट्स रोड में मिलेगा, नेशनल रोड में। जो ग्रीन कलर के साइन होते हैं वो आपको दुबई में मिलेंगे, दुबई रूट में। और जो वाइट कलर के साइन होते हैं वो लोकल एरिया, मतलब दुबई का जो रोड है उसमें भी जो लोकल एरिया है उसमें वाइट कलर के बोर्ड मिलते हैं। और ये जो ब्राउन साइन का साइन होता है, ये इसमें देखा आपने पिक्चर लगे हुए हैं तो आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन बताता है। जैसे कि पहला वाला देखो जुमेरा बीच है, दूसरा जू है, आपको पिक्चर के साथ इन्फॉर्मेशन बताता है। तो हम एक एक करके देखते हैं। ये पहले वाला एमिरेट्स रोड है, ये एमिरेट्स रोड में मिलेगा। और ये दुबई रोड डी एट्टी फोर मतलब दुबई रोड एट्टी फोर, और ये ई इलेवन मतलब एमिरेट्स रोड ग्यारह, ये डी नाइन्टी फोर मतलब दुबई रोड नाइन्टी फोर आपके लेफ्ट में। ये राउंड अबाउट मत समझ लेना, इसे बहुत सारे बंदे कहते हैं ये राउंड अबाउट है, नहीं ये सिटी सेंटर है, ये राइट साइड में। ये ई इलेवन मतलब एमिरेट्स रोड लेफ्ट साइड में, ये दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपके राइट साइड में, ये फ्री वे मतलब हाईवे आपके राइट साइड में, और ये मैंने आपको बताया था टूरिस्ट जगहों में मिलता है, जुमेरा बीच या दुबई जू। अब ये एग्जिट के साइडों में मिल, आपको मिलेंगे, जैसे कि ये है उम सुकीम टू लेफ्ट साइड में, उम सुकीम टू वन टू जुमेरा सीधे है, और आ, ये राइट साइड में मिलेगा उम सुकीम थ्री और उम अलशिम। ये वैसे फोर्कलिफ्ट में वैसे पूछते नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, जब साइन के बारे में आपको बता रहा हूँ तो मैंने सोचा आपको सब बता देता हूँ। अब ये दोनों जो हैं एग्जिट वाले हैं, ये देखिए यहाँ पे आपने देखो ये सफ़ेद बॉक्स के अंदर जो एरो लगा हुआ है तीर का निशान, उसका मतलब होता है ये एग्जिट हो रहा है, बाहर जा रहा है। पहले वाला जो एरो है ये जुमेरा अलेन हत्ता ले जाता है और दूसरा जो है एग्जिट बाहर जा रहा है। यहाँ पे क्या है, दोनों एग्जिट हैं, दोनों बाहर जा रहे हैं, ठीक है।
अब ये अदर इंपॉर्टेंट ट्रैफिक साइन, मतलब पहले तो हमने साइंस देखे हैं, अब ये दूसरे किस्म के साइन हैं, ये भी आपको रोड में मिलेंगे। जैसे कि ये तो मैंने आपको बता चुका हूँ, बड़ी गाड़ियाँ मुड़ना मना, मतलब ट्रक मुड़ना मना है। ये देखिए रोड क्लियर हो गया, मतलब आप जा सकते हैं, क्लियर हो गया। नो थ्रो रोड आप नहीं जा सकते, रोड बंद है या रोड ख़त्म है। अब ये वाला साइन आपने देखा, यहाँ पे हमेशा ध्यान रखना, ये दो एरो आते हैं तो आपको देखना है जिसका एरो बड़ा वाला दिख रहा है उसको पहले जाना चाहिए। और आपको मालूम है हम यहाँ पे राइट साइड में गाड़ियाँ चलाते हैं, तो इसमें आपने देखा है राइट साइड का एरो बड़ा है, तो इसका मतलब हमको पहले जाना है। अब ऊपर वाले में देखिए, इसमें राइट साइड का एरो छोटा है और सामने वाले का बड़ा है, तो इसका मतलब है कि सामने से जो आ रहा है, ऑपोजिट से जो आ रहा है, देखा priority to oncoming ट्रैफिक, मतलब सामने से जो आ रहा है उसको फौकियत है, प्रायोरिटी उससे है। अब ये पार्किंग साइन है पी, ये हॉस्पिटल है। अब ये आपने देखा ये तीन है, दो है, एक है, ये आपको एक जो आपको ये स्ट्राइक लगा हुआ है, एक बार आपको हंड्रेड यार्ड के बारे में बताता है। तो आपको बताता है कि ये देखिए ये हंड्रेड मीटर में, मतलब आपका एग्जिट, आप फ्रीवे से एग्जिट होने वाले हो तो आपको बताता है फ्रीवे से एग्जिट हंड्रेड मीटर पे है, दो सौ मीटर पे है, तीन सौ मीटर पे आपको बताता है इतने मीटर पे है। ये नो वेटिंग है, वेट नहीं कर सकते। ये पार्किंग फॉर डिप्लोमेट कार, मतलब जो एम्बेसी वगैरह में काम करते हैं उनके पार्किंग एरिया, हम यहाँ पे पार्किंग नहीं कर सकते, प्राइवेट पार्किंग होता है। ये डाइवर्शन ऑफ ट्रैफिक रोड, शायद काम चल रहा है या एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी हो सकता है, तो डाइवर्ट करने वाले यहाँ से मुड़ जाओ, आप दूसरा रास्ता ले लो। अब ये देखिए सप्लीमेंट्री साइन बोलते हैं, मतलब ये किसी साइन के नीचे मिलेगा, जैसे 200 मीटर मतलब आगे राउंड अबाउट है, 200 मीटर पे आने वाला है, या 2 किलोमीटर पे आने वाला है, ये आगे स्कूल है, ये किसी साइन के नीचे मिलता है आपको। ये दोनों एक रोड के कोने को दर्शाते हैं, बताते हैं, मतलब एक एज ऑफ द कैरिज, मतलब रोड का कोना है। ये लेन खुला हुआ है और ये वाला लेन बंद है, मतलब ये यहाँ से लेन में जा सकते हैं और ये वाला लेन बंद है। और ये रिड्यूस स्पीड नाउ मतलब स्पीड कम करो। अब देखिए मैं आपको लाइंस के बारे में बताता हूँ, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। लाइंस ये आरटीए पूछता है, आपने देखा होगा रोड पे मार्किंग लगे होते हैं, मतलब लाइंस लगे होते हैं। तो ये पहले वाला हम बोलते हैं स्टॉप लाइन, मतलब गाड़ी आप लेके आते हो, आपके सामने ये वाला लाइन मिलेगा तो हम इसे बोलते हैं स्टॉप लाइन, मतलब लाजिम आपको गाड़ी को रोकना है। और ये इसे बोलते हैं गिव वे लाइन, मतलब आपको रुक कर दूसरों को रास्ता देना है, ठीक है। और ये जो लाइन है, जो पहले वाले ये वाले लाइन है, ये तो आपके गाड़ी के सामने मिलेंगे, मगर ये जो लाइन है ये आपके गाड़ी के साइड में मिलेंगे। तो ये आपने लाइन देखा, ये छोटा छोटा है और ये बिल्कुल सीधा है।
ये बारीकी बारीकी में जो बना हुआ है, छोटा छोटा जो बना हुआ है, इस लाइन में आप ओवरटेक कर सकते हो या लेन चेंज कर सकते हो। जी हाँ, हम कर सकते हैं। सिंपल फंडा है, देखो छोटा छोटा ऐसे लाइन है तो हम ओवरटेक कर सकते हैं, एक सीधा लाइन है तो हम नहीं कर सकते। तो इसमें कर सकते हैं, इसमें नहीं कर सकते हैं, इसमें भी कर सकते हैं, इसमें भी कर सकते हैं। मगर आपने देखा होगा ये बहुत छोटा छोटा है और ये थोड़ा बड़ा बड़ा सा लाइन है, मगर इन दोनों में कर सकते हैं, मगर इसमें हम आराम से कर सकते हैं। ये खुले रोड में मिलेगा और ये थोड़ा खतरों के पास मिलेगा, मतलब एक हज़ार हो सकता है, राउंड अबाउट आगे आने वाला है, पैदल जाने वाले का रास्ता आने वाला है, तो ये खतरों के पास मिलेगा ये। तो इसमें हम आराम से कर सकते हैं और इसमें हमें थोड़ा एहतियात रखना पड़ेगा, मतलब हमें थोड़ा ध्यान से लेन चेंज ओवरटेक करना पड़ेगा। अब इसमें देखिए इस साइड से हम ओवरटेक नहीं कर सकते, मगर इस साइड से हम कर सकते हैं, ये देखा। और इनमें दोनों में नहीं कर सकते, ना इस साइड से कर सकते हैं ना उस साइड से कर सकते हैं। ये भी रोड पे लगे होते हैं मार्किंग, मतलब ये लेफ्ट जाने के लिए, ये सीधा जाने के लिए, ये सीधा और राइट जाने के लिए, और ये भी सीधा और राइट, ये लेफ्ट जाने के लिए। अब इसमें क्या है, हम दोनों तरफ जा सकते हैं, राइट में भी लेफ्ट में भी। इसमें हम ऐसे जाएंगे और वो सामने से गाड़ी आ रहा है, ठीक है। अब ये भी दूसरे किस्म के रोड मार्किंग्स हैं। ये पहले वाला पिक्चर देखिए आपने, ये तीर के निशान देखे, एरो, ये एक ही तरफ जा रहे हैं, मतलब इसे हम बोलते हैं वन साइड ओनली, मतलब एक ही तरफ, वन वे। और ये है देखिए एरो, देखिए एक ऐसे भी आ रहा है, एक सामने से भी आ रहा है, तो हम इसे बोलते हैं टू वे, टू वे ट्रैफिक, मतलब दोनों तरफ से आता है। और ये किसी का एंट्रेंस हो सकता है, आने जाने का रास्ता है, तो इसके सामने कभी आपको स्टॉप नहीं करना है, आपको इसके सामने खड़ा नहीं रहना है या वेट नहीं करना है, आपको हमेशा खाली छोड़ना है। और ये होता है चौराहा, जो कि मैंने आपको इंटरसेक्शन के बारे में बताया था, ये भी चौराहा है। देखिए यहाँ से गाड़ी आता है, यहाँ से आता है, यहाँ चारों तरफ से गाड़ी आता है। अब आप देखोगे हर चौराहे के बीच में एक येलो बॉक्स होता है, इसके बीच में आपको कभी भी गाड़ी नहीं खड़ी करना, वेट नहीं करना, आपको हमेशा इसको खाली छोड़ना चाहिए। और यहाँ पे क्या होते हैं, सिग्नल होते हैं। अगर आपके सामने ग्रीन सिग्नल है तो आप ऐसे जा नहीं सकते, जब तक एग्जिट क्लियर नहीं है आपको नहीं जाना है, ठीक है।